हम qualitative data के analysis वाली गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं तो जब भी किसी तरह का भी कोई data आप collect करते हैं या उसकी गुफ्तगू करते हैं तो आप में देखा होगा कि दो बाते हमेशा से सामने आती हैं उसकी validity और reliability की गुफ्तूर अब अमूमन लोग ये कहते हैं कि qualitative data में ये दोनों concept उस तरह से नहीं हैं जिस तरह से ये हम quantitative में discuss करते हैं ये बात किसी हद तक दुरुस्त है कि हम उस तरह से नहीं कर पात करेंगे या उस तरीके से नहीं करेंगे जैसे वहाँ इसको हम examine करते हैं लेकिन ये तसवरात अपनी जगा valuable है data का valid होना या data का reliable होना ये दो नागुजीर features हैं जिसके बगएर आप data का इस्तमाल आगे नहीं कर पाएंगे trust के साथ तो जब हम इसको refer करते हैं qualitative data में और लफ़ इस्तमाल करते हैं validity तो basically ये उसकी credibility की बात हो रही होती है बहुत सारे और features के साथ साथ हम ये देखना चाहते हैं कि आपको कि मैं याद्हानी के लिए सरफ अर्ज करूं तो पहले जब हमने validity की बात की थी quantitative data में तो हमने कहा था कि data वो चीज मैयर कर रहा हो जिसको मैयर करने के लिए उसको बनाया गया था जो मैयर करना उस research का मकस्त था एम था और ये concept हमने tools के perspective में discuss किया था valid tools कौन से होते हैं तो valid tool बन्यादी तोर पे किस लिए है valid data generate करने के लिए और validity से मुराज यही थी के when a tool measures what it intends to measure जो वो मैयर करना चाहता है अब बन्यादी तसवर वही रहेगा यहां पे भी जो उस वकत था लेकिन क्योंके जैसे शुरू में हमने कहा कि qualitative data में जो आप perspective gain कर रहे होते हैं वो असल में किसी complex phenomena का होता है multi-layer phenomena's का होता है उनकी नौईयत सादा नहीं होती उसकी layers होती है उसकी depth होती है तो साफ़ जहर है ऐसी सूरते हाल में फिर आपको ये ensure करना भी relatively complex काम है जो data आप collect कर रहे हैं वो वाकिए उसी चीज के बारे में है या उस चीज को या उस problem को signify करता है उसको relate करता है जिस च करने के लिए हम चंद characteristics पर बात करते हैं कि validity ensure करनी हो qualitative data में तो क्या देखना चाहिए data के अंदर credibility होनी चाहिए credibility से मुराद trustworthiness है believability है findings की आप यह देखिए कि जो चीज आपकी data से निकल रही है वो चीज लोगों को की common sense को appeal करती है वो चीज हमारी general observations के करीब है विल्कुल उसके opposite end पे ना खड़ी हो आपकी जो common sense है वो उस बात को support करती हो कि जो आपने अपने data से निकाला है यह उसकी credibility को enhance करता है इसके लिए अमूमन जो है वो लोग feedback का method इस्तमाल करते है feedback from participant तरक तोर पर मैंने किसी से interview लिया और उसका data collect कर लिया उस data से मैंने उसको फिर एक form में एक शकल में लिखा अपने पास narrative की form में text की form में लिखा तो मैं उसकी credibility को ensure करने के लिए दोबारा उसी शक्स को वो text दिखाता हूँ जिसका वो interview था और उसे कहता हूँ कि आप देखिये पढ़के जो बाते मैंने आपके interview से निकाली या लिखी है जिस तरह यही बात है यही intent है जो आप कहना चाहरे थे क्योंकि यह data beyond words होता है इसके या इसके पीछे इसके पीछे इसके पीछे इसके पीछे meaning होते हैं उस चक्स के जहन में मौजूद जिसने वो अधा किये होते हैं तो इसलिए मैं वापस उसके पास जाकर ensure करता हूँ कि मेरे ऐसे अलबाएज आपके जहन में मौजूद मीनिंग्स का इजहार कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं इसी तरह मैं फील्ड की पिक्चर लेने के लिए यानि क्रेडिबिलिटी के लिए मैं फील्ड में ज्यादा वक्त गुजारता हूँ ये भी इसका एक तरीका है इसकी credibility को ensure करने का क्योंकि जब भी फर्ज करने अब्जर्वेशन की सूरते हाल है आप किसी जगा अब्जर्वेशन के लिए जाते हैं तो एक आध दफ़ा अब्जर्वेशन के जाएंगे तो सब conscious होते हैं उनका रवईया वैसा नहीं होता जैसा routine life में होता है तो अगर मैं उनके साथ बहुत ज्यादा वक्त गुजारूं और फिर data collect करूं तो मेरी presence उस माहौल के अंदर जो artificiality लाती है जो मस्लूई पन लाती है वो आहस्ता हिस्ता खतम होना शुरू हो जाता है और मैं उस scene का हिस्सा बन जाता हूँ तो फिर लोगों के रवईये उसी तरह सामने आते हैं जिस तरह के routine के माहौल में होते हैं लेकिन अगर observation observation की तरह होगी तो फिर शायद ये मुम्किन ना होगा तो आप triangulation एक और तरीक है जो आप trust होने के लिए इस्तमाल करते है tradability के लिए इस्तमाल करते है और triangulation से मुराद क्या है कि मैं एक ही चीज़ की information उसके multiple angles से collect करता हूँ जैसे मैंने आपको teacher की मिसाल दी थी कि teaching characteristics किसी के check करने हैं तो आप उस से पूछें उसके तुलबा से पूछें उसके head से पूछें तो आपको multiple perspective मिलते हैं फिर आपस भी इसको cross match कर लीजिए आप इसी तरह एक और characteristic जो इसकी validity के लिए आप इस्तमाल कर सकते हैं वो transferability है इसकी अच्छा अमूमन इस पे भी qualitative quantitative research में तो यह यह बिलकुल एक तरह से established चीज़ है कि जिसको आप वहाँ generalizability का नाम देते हैं कि एक context में हासल हुई हुई findings उसी तरह के दूसरे context में काबले इस्तमाल हो जाएं लेकिन यह वहाँ पे यह term generalizability है जिसका तालुक sample और population से जुड़ा होता है लेकिन इसके मुकाबले में जब हम यहाँ qualitative research में लव्ज यूज करते हैं तो हम generalizability का लव्ज नहीं कहते हैं बलके transferability का कहते हैं क्योंकि यहाँ generalizability का लव्ज इस्तमाल करें तो उससे sense समझ आती है population वाली जो के असल में दुरस बात नहीं होगी हम यहाँ ना कोई sample draw होता है ना उस sample के against कोई population होती है transferability से concept वही है लेकिन उस तरह से उस form में नहीं है जैसे यह quantitative research में यहाँ transferability से मराद यहाँ कि एक सूरत हाल में हासल की गई findings अगर उसी setting में दुबारा कभी इस्तमाल हों तो वह उसी तरह behave करें उसी तरह true हों जैसे के वह पहली सूरत हाल में जहां उनको initially find out किया गया था उसी तरह से हो यहाँ उससे मुराद यह है कि मैं जब भी कोई data collect करूं qualitative research में तो मुझे यह ensure करना उसकी validity के लिए कि मैं उन settings को इतनी detail में study करूं जिसमें कि यह findings निकाली जा रही हैं कि जब भी वो detail पढ़ने वाले के सामने हो और किसी और situation में अगर उसको वही detail मिले तो यह वाली findings वहाँ पे काबले इस्तमाल होनी चाहिए इसके लिए मैं descriptions का इस्तमाल करता हूँ जिसमें मैं research का context participants के characteristics अपने methods और write-up का style इन को इस तरह से वज़ा करता हूँ कि इस के बाद जो मैं findings narrate करूं in details के बाद तो अगर दुबारा कोई शक्स इसी तरह की details को पढ़के उसी तरह का कोई context ढूंड ले या उसमें इस्तमाल करना चाहे तो अगर context आपस में मिल जाएं, settings आपस में मिल जाएं, तो इसकी findings वहाँ पे replicate हो सकें इस data से generate QE findings तो इस तरह से अगर यह characteristic होगा तो मैं कोगा यह transferability है, हम अगले module में इसी concept को यानि validity of quantitative data को ही आगे continue करेंगे